StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
तो आज की क्लास का जो पर्पस है वो है हम कुछ बेसिक टर्मिनोलॉजी समझने वाले हैं PSIR Optional की, ठीक है। तो देखते हैं क्या-क्या हमें करना आज, ठीक है। <clears throat> एजेंडा पहले सेट कर लेते हैं। हम समझेंगे Liberalism को, ठीक है। इसको समझाने से पहले मैं इसके बैकग्राउंड में जाऊंगा और फिर इससे मैं कनेक्ट करूंगा, ठीक है। उसके बाद जानेंगे हम Marxism को, देन Socialism, उसके बाद जानेंगे हम यूटिलिटेरियनिज्म को, ठीक है। जब मैं ये टर्म समझाऊंगा ना तो इसके साथ साथ मैं कुछ थिंकर्स, उनके अप्रोच, वो सब कुछ आपको समझाता चला जाऊंगा। फंक्शनलिज्म, पहले ये टर्म समझते हैं, ठीक है। Let's start from this term liberalism, ठीक है। नाउ देखिए, Liberalism एज अ टर्म ये इमर्ज हुई है एक वर्ड से जिसका नाम, जिसका जो वर्ड है लिब्रे, और लिब्रे जो वर्ड है वो रिप्रेजेंट करता है <clears throat> अनदर वर्ड फ्रीडम, ठीक है। अब फ्रीडम से तो आप सब वा-, वाकया रखते हैं, ठीक है। फ्रीडम क्या होता है कि भाई you are free to choose, you are free to be, you are free to act, right. Ravi, क्या कोई एब्सोल्यूट फ्रीडम जैसी स्टेज हो सकती है लाइफ में? और क्या एब्सोल्यूट फ्रीडम टू एवरीवन, क्या आपको लगता है कि वो हमारी सोसाइटी के लिए अच्छी होगी? यस और नो? जब मैं इनका नाम ले रहा हूं तो एक तरीके से ये तो केवल मैंने एग्जाम्पल के लिए बैठाए हुए हैं यहाँ पर, मैं आपसे एक्चुअली सवाल पूछ रहा हूं, ठीक है। थोड़ा सोचना है, समझना है। Political Science आपकी रगों में दौड़ेगी, ठीक है, अगर आपने थोड़ा सोचना समझना शुरू कर दिया। जैसे कि मैं आपसे सवाल पूछूं तो बस केवल आप जवाब देते रहो, सही गलत मैटर ही नहीं करता, ठीक है। नहीं तो फिर डेफिनेशन में अटके रह जाओगे और कुछ जो बेसिक्स हैं, फंडामेंटल्स हैं, वो मजबूत नहीं होंगे, राइट। केवल नोट्स तो ना रटने के लिए आप यहाँ पर आए हो, ठीक है। तो सबने कहा नो। कारण क्योंकि अगर free to choose, free to be, free to act, अगर ऐसा करने लग गया हर कोई, तो समाज में स्टेबिलिटी नहीं रहेगी, एंड स्टेबिलिटी नहीं रही तो प्रोग्रेस कैसे होगी? तो आप कहेंगे कि क्या sir freedom is a bad idea then? No, freedom is a good idea, but we need to have some order how to use freedom, to, to what extent we can have freedom, है ना। तो इसी वजह से यहां पर जो वर्ड है फ्रीडम की जगह यहां पर वर्ड यूज किया जाने लगा लिबर्टी। लिबर्टी अपने आप में एक मॉडर्न टाइम का वर्ड है, मॉडर्न टाइम यानी कि मिडीवल टाइम में। अब जब मैं मॉडर्न टाइम और लिबर्टी ये शब्द यूज कर रहा हूं तो हमेशा किसी ना किसी के कनेक्शन में तो वर्ड यूज होंगे। Liberty for whom, liberty to whom, in what context? तो यानी कि लिबर्टी फॉर इंडिविजुअल्स, आम आदमियों के पास liberty in comparison to state. State मतलब सरकार। अब सरकार चाहे राजा की हो, सरकार चाहे डेमोक्रेटिक हो, हम केवल ये कह रहे हैं कि भाई कुछ आजादी इन लोगों को मिलनी चाहिए एज गारंटी। ये आइडिया मैंने कहा मॉडर्न टाइम में हुआ। किसी भी बात को मेरी आपको ऐसी रट लेने की जरूरत नहीं है, हर एक चीज के पीछे लॉजिक है, समझिएगा कैसे। मिडीवल टाइम में जो आइडिया काफी पॉपुलर था वो था डिवाइन राइट्स थियरी। हर एक चीज का मतलब बताऊंगा, टेंशन लेने वाली बात नहीं है, ठीक है। ये टर्म्स आप पहली बार सुनेंगे और पहली बार सुनाने के लिए तो लेक्चर है, बेसिक्स। डिवाइन, डिवाइन का मतलब होता है गॉड, राइट्स का मतलब अधिकार, और थ्योरी का मतलब जो एक्सप्लेन कर रही है कि भाई एक्चुअल में जो स्टेट है। मिडीवल टाइम में अगर मैं यूरोप की बात करूं या दुनिया के कई जगह की बात करूं तो जनरली मिडीवल टाइम में मोनार्की होती थी। Monarchy was the most popular thing, यानी कि किंग होगा, क्राउन होगा, और क्राउन रूल करेगा सब्जेक्ट्स पे, आम आदमियों पे, राइट। डिवाइन राइट्स थ्योरी कह रही है कि किंग को अधिकार रूल करने का, यानी कि किंग जो आप पर रूल कर रहा है, यह अधिकार किंग को पता किसने दिया है? गॉड ने दिया है। तो ये गॉड का रूल है कि किंग तुम पर राज करे, तो ये डिवाइन राइट्स थ्योरी है। अब ऐसे में ये थ्योरी एक्चुअली पॉपुलर क्यों हुई? <clears throat> एक बात समझिएगा, हर एक समय में कुछ चीजें ट्रुथ मानी जाती हैं, सच मानी जाती हैं, और जो भी सच माने जाते हैं किसी भी टाइम में उसका पर्पस होता है कुछ ना कुछ। जैसे कि इस समय में अगर इस बात को फैलाया गया, चर्च भी इस बात को कह रहा है, एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस इस बात को कह रहे हैं, आर्टिस्ट इस बात को कह रहे हैं, पेंटर्स इस बात को कह रहे हैं। तो एक तरीके से ऐसे समाज में जो भी बच्चा अब बड़ा होगा वो इसी बिलीव के साथ होगा कि भाई राजा ईश्वर का रिप्रेजेंटेटिव है, तो राजा ईश्वर का रिप्रेजेंटेटिव है, एक तरीके से उसको एक्चुअली राज करने की पावर ईश्वर ने दी है। तो क्या ऐसे में ये लोग राजा के खिलाफ जाएंगे? नहीं जाएंगे। राजा भले एक्सप्लोइटेशन करे, नहीं जाएंगे, क्योंकि राजा के खिलाफ जाना मतलब गॉड के खिलाफ जाना। तो एक तरीके से आपको एक टर्म पता लगी यहाँ पर कि these kind of theories, ये पॉलिटिकल थ्योरी तो हुई। पॉलिटिकल थ्योरी क्यों? क्योंकि this theory is explaining a kind of rule. कौन रूल करेगा, हु, एंड क्यों करेगा, वाई। कौन करेगा? राजा करेगा जी। वाई? गॉड का रिप्रेजेंटेटिव है जी। किसने कहा? चर्च बोल रहा है जी, राजा भी बोल रहा है, हर कोई बोल रहा है, इतने सारे टेक्स्ट लिखे हुए हैं इस बात पर। तो एक तरीके से इसका ऑब्जेक्टिव क्या था? पॉलिटिकल ऑब्लिगेशन। एक नया टर्म मिला आपको, समझिएगा पॉलिटिकल ऑब्लिगेशन का मतलब क्या है। <clears throat> ये बेसिक टर्म सिखा रहा हूं आपको। In any organisation the word organise is used. भाई StudyIQ is an organisation, तो इसमें वर्ड ऑर्गेनाइज है, तभी तो ऑर्गेनाइजेशन बना। ऑर्गेनाइज का मतलब क्या होता है कि पहले से कुछ चीजें सेट हैं कि इस व्यक्ति की बात ये टीम मेंबर्स मानेंगे, इस पोस्ट की बात ये टीम मेंबर्स मानेंगे, राइट? तभी तो ऑर्गेनाइज हुआ। अगर आप अपने मैनेजर की बात ही मत मानो कि क्लास मॉडरेट करने जानी है शशांक सर की, आपने कहा मैं नहीं मानता, और आपके खिलाफ कोई एक्शन भी ना हो, तो क्या ऑर्गेनाइजेशन होगी ये? कुछ ना कुछ तो होना चाहिए, तभी तो चीजें वैसे चलेंगी जैसी चलनी चाहिए, है कि नहीं? तो इसी तरीके से पॉलिटिकल ऑब्लिगेशन, अब अब आपकी ऑब्लिगेशन है, means in any organisation the relations, the structure is based on obligation that you are obligated to do as per your manager. तो इसी तरीके से पॉलिटिकल ऑब्लिगेशन का मतलब ये होता है, in relation to state people have to oblige as per the laws, policies made by state. यानी कि पॉलिटिकल ऑब्लिगेशन का मतलब है कि जो आम जनता है ये स्टेट के हिसाब से चले, यानी कि स्टेट ने जो लॉ बनाया अब ये जनता उसको फॉलो करे, सीधी बात, नो बकवास, ऐसे करे। तो मुझे बताइए, जब पॉलिटिकल ऑब्लिगेशन अचीव की जाती है तभी तो किसी भी सोसाइटी में स्टेबिलिटी आएगी भाई, तभी तो किसी ऑर्गेनाइजेशन में स्टेबिलिटी आएगी जब ऑब्लिगेशन होगा। बताइए, यस और नो? भाई तभी स्टेबिलिटी आएगी। तो एक तरीके से मिडीवल टाइम में ये divine rights theory was a was a method to achieve political obligation. Yes और नो?
यस, यहां पर सोर्स ऑफ पावर गॉड माना जाता था, ठीक है। लेकिन इस पॉलिटिकल ऑब्लिगेशन के चक्कर में हो क्या रहा था, ठीक है, स्टेबिलिटी काफी टाइम तक अचीव कर ली, लेकिन आप सबको एक बात तो पता होगी कि भाई एक्सप्लॉयटेशन की एक हद होती है, है ना। अगर पब्लिक में एक सेंस ऑफ इनजस्टिस फील हो रहा है उनको कि भाई राजा हमारा शोषण कर रहा है, means if people are feeling that this exploitation is happening in the in this garb of divine right theory, तो कुछ लोग होंगे जो क्रिटिकल माइंडसेट के होंगे, जो स्थापित सत्यों पर सवाल उठाते होंगे, means people who are going to question whatever is considered as true. हर एक टाइम में ऐसे लोग होते हैं, उन्हीं को तो हम क्या कहते हैं, रिफॉर्मर कहते हैं, जो कुछ रिफॉर्म की बात करते हैं। तो अब ऐसे समय में इन एक्सप्लोइटेशन को देखते हुए कुछ रिफॉर्मर आते हैं, यानी कि कुछ थिंकर आते हैं। वो सोचते हैं कि यार ठीक है, ये माना जाता है कि डिवाइन राइट्स थियरी राजा गॉड का रिप्रेजेंटेटिव, लेकिन गॉड का रिप्रेजेंटेटिव कैसे है? लॉजिक। अब जनता को कहा तुम सवाल करो ना इस बात पे। अगर शुरुआत में बहुत, जब दुनिया शुरू होगी और तब किसी किसी को राजा बनाया होगा गॉड ने, तो उसके बाद तो कितने लोग आए, कितने गए, कितने लोग कैसे राजा बन गए। तो यानी कि क्वेश्चन करना स्टार्ट कर दिया डिवाइन राइट्स थ्योरी पे, because people were getting exploited. In the medieval time we were not seeing the concept of rights, individual rights like you me enjoy as of now. जैसे आज आप फंडामेंटल राइट्स एंजॉय करते हैं, मिडीवल टाइम में मोस्ट पॉपुलर जो आइडिया था वो ये था कि आपकी ड्यूटीज हैं टुवर्ड्स स्टेट। आम लोगों की ड्यूटीज होती हैं, राइट्स नहीं होते। राइट्स की जरूरत क्या है आपको? Whatever is good for you is being given by king, your benevolent king, ईश्वर का रिप्रेजेंटेटिव। राइट्स का क्या करोगे? ड्यूटीज पर फोकस करो बस। ईश्वर के प्रति ड्यूटीज होती हैं आपकी, लेकिन ड्यूटीज ड्यूटीज पर फोकस करना, एक्सप्लोइट एक्सप्लोइटेशन पर भी क्वेश्चन ना उठा पाना, तो ऐसे में थिंकर्स ने क्रिटिक करना स्टार्ट किया और क्रिटिक के बाद नई थियरीज इमर्ज हुई। वो थियरीज जो कहने लगी कि एक्चुअल में किंग जो स्टेट है, किंग हो या कोई किसी भी और तरह का स्टेट हो, ये एक्चुअली लोगों ने बनाया था। मतलब कि अगर ये पेन है तो कभी ना कभी क्रिएट हुआ होगा ये। अगर आप यहाँ एग्जिस्ट कर रहे हो, कभी ना कभी क्रिएट हुए होगे। ये बोर्ड है, कभी ना कभी क्रिएट हुआ होगा। तो स्टेट भी कभी ना कभी क्रिएट हुआ होगा और हर क्रिएशन का कोई ना कोई पर्पस होता है।
तो अगर एक आज हम कानून व्यवस्था देखते हैं, ऑफिसेज देखते हैं, फंक्शंस देखते हैं, कानून देखते हैं, तो एक ऐसा भी समय होगा जहां पर ये कानून एग्जिस्ट ही ना करते हो, ये सरकार एग्जिस्ट ही ना करती हो। जैसे कि हम अर्ली मैन के समय की बात करें, फिर ग्रेजुअली लोगों ने रिकॉग्नाइज किया होगा कि यार हमें ना लॉ तो चाहिए, तो लोगों ने अपनी कन्वीनियंस के लिए स्टेट बनाई होगी। अब इसमें कुछ को रिप्रेजेंटेटिव बनाया होगा, कुछ लोगों को, कि भाई चलो हम तो अपना खाना कमाना ये सब देखेंगे, तुम जो है ऑर्डर, कानून बनाना, कानून को इम्प्लीमेंट करना, न्याय, ये सब देख लेना। अब ग्रेजुअली फिर उन्होंने पावर अपने पास ले ली होगी। तो यानी कि इस थियरी से हमने ये कह दिया कि एक्चुअली लोगों ने स्टेट को बनाया होगा। यही जो आइडिया है इसको हम कहते हैं social contract, social contract theory. Social contract theory कहती है कि actually state is made out of a contract between the people, and since these people made the contract, तो अब स्टेट जो भी लॉ बनाएगी लोग फॉलो करेंगे। क्यों? क्योंकि लोगों ने ही तो स्टेट को बनाया है। कितने लोगों को ये बात कनेक्ट हो गई कि एक्चुअली इस थियरी में भी पॉलिटिकल ऑब्लिगेशन को अचीव करने की तो कोशिश की गई है? यस और नो? पॉलिटिकल ऑब्लिगेशन मतलब क्या? कि भाई स्टेट जो लॉ बनाए जनता उसको फॉलो करे, तभी स्टेबिलिटी आएगी। और हमने भी ये कहा, यहाँ क्या कहा, क्योंकि हमने कहा कि स्टेट जो है लोगों ने बनाई है, तो स्टेट ने जो लॉ बनाया उसको जनता फॉलो करे, तो पॉलिटिकल ऑब्लिगेशन यहाँ भी अचीव हो रहा है कि नहीं हो रहा? अगर हो रहा है तो मेंशन एच ओ एल ए, होला। मैं देखना चाहता हूं आप सुन रहे हैं, ठीक है, समझ में आ रहा है आपको? फिर आप लोग कहेंगे कि सर जब पॉलिटिकल ऑब्लिगेशन दोनों जगह अचीव हो रही है, सोशल कॉन्ट्रैक्ट थियरी है या डिवाइन राइट थियरी है, तो सर मतलब फिर चेंज क्या लाए? चेंज लाए हैं। चेंज क्या लाए हैं? ये चेंज लाए। ये देखिए, हमने इसमें कह दिया कि source of state, source of power of state are people. हमने कह दिया कि लोग जो हैं वो सोर्स ऑफ पावर हैं। क्या डिवाइन राइट थ्योरी में सोर्स ऑफ पावर लोग थे? नहीं। तो आप कहोगे हम क्या ही कर लेंगे। एग्जाम्पल ले लीजिए आपका कॉन्स्टिट्यूशन, हमारा कॉन्स्टिट्यूशन, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में प्रियम्बल, प्रियम्बल की पहली लाइन क्या है? We the people of India, हम भारत के लोग। आपको नहीं लगता वो एग्जाम्पल किसका है? सोशल कॉन्ट्रैक्ट थ्योरी का। हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में प्रियम्बल, प्रस्तावना की पहली लाइन वो रिप्रेजेंट करती है कि हमारा खुद का जो कॉन्स्टिट्यूशन है वो सोशल कॉन्ट्रैक्ट थ्योरी पर बेस्ड है, राइट। अब इससे फायदा क्या हुआ? फायदा हुआ कि कोई भी गवर्नमेंट ऐसे कानून नहीं बना सकती जो लोगों को आर्बिट्रेरीली नुकसान पहुंचाएं, यानी कि सरकार को समझ में आना चाहिए, क्योंकि पावर कौन है? लोग हैं। सोर्स ऑफ पावर कौन है? लोग हैं। तो ऐसे में आर्बिट्रेरीली, आर्बिट्रेरीली का मतलब होता है अनरीजनेबल वे में, अपनी मर्जी से कुछ भी, ऐसा नहीं हो सकता। हमेशा यहां पर जो लॉ होगा वो फेयर होना चाहिए, रीजनेबल होना चाहिए, तर्क, तार्किक होना चाहिए। यहां पर उसकी जरूरत नहीं थी। किंग ने जो कानून बनाया बना दिया, बस। आप कहोगे सर एक्सप्लॉयटेशन हो रहा है हमारा, यार तुम किंग की बराबरी करोगे क्या? किंग का सीधा कनेक्शन ईश्वर से है। तुम्हें नहीं पता लग रहा कि तुम्हें तुम्हारी क्या भलाई है क्या बुराई है, वो किंग कर रहा है। अगर पेन हो रहा है झेलो, ईश्वर चाहता है कि तुम पेन को झेल कर अपने आप को प्योरीफाई करो, अपने कर्म को काटो, सीधा किंगडम ऑफ गॉड में जाओगे जल्दी, रास्ता है ये। तो ये इस तरीके से बहकाया गया है ह्यूमैनिटी को शुरुआत से ही, ठीक है। नाउ अब ये जो मॉडर्न टाइम है, तो आपको पता लगा कि जो सोशल कॉन्ट्रैक्ट थ्योरी है ये क्या है? मॉडर्न टाइम का आइडिया। मॉडर्न टाइम एक्चुअली ऐसा नहीं कि मॉडर्न टाइम कोई एक विशेष समय था, ठीक है। मॉडर्न टाइम की शुरुआत किससे होती है? क्रिटिकल रीजनिंग से होती है, टू बी क्रिटिक, राइट, यहां से शुरू होती है, फिर यहां पर जाती है। आप ऐसे डिफरेंस समझ सकते हैं कि मॉडर्न टाइम में बिलीव किया गया कि जो ट्रुथ है, देखिए जैसे मिडीवल टाइम में, यहां पे भी लिख रहा हूं दोबारा, मिडीवल टाइम में माना जाता था ट्रुथ कहां से रिड्यूस होगा? गॉड से। और गॉड के रिप्रेजेंटेटिव, जैसे अगर हम यूरोप की बात करें तो चर्च, तो चर्च ने कहा धरती फ्लैट तो फ्लैट। अब जो एक्सपेरिमेंट करके बताएगा कि जैसे गैलीलियो, केपलर, तो उनके खिलाफ हो जाएगा चर्च, तुम क्या बात कर रहे हो, क्योंकि ट्रुथ तो कौन बताएगा? गॉड बताएगा, और गॉड के रिप्रेजेंटेटिव हम, राइट। तो यहाँ पर रेशनैलिटी को नहीं, बिलीफ को ज्यादा फोकस दिया जाता था। मॉडर्न टाइम क्योंकि शुरुआत होता है क्रिटिक से, मॉडर्न टाइम में जब हमने देखा फीचर्स साइंस, टेक, रेशनैलिटी, इससे लोगों ने ऐसा कुछ बना दिया कि जो चर्च कह रहा था कि नहीं यही सच है, तो चर्च की बात झूठ साबित हो गई। जैसे फॉर एग्जांपल अर्थ की शेप, तो ऐसे माना जाने लगा कि यहां पर मॉडर्न टाइम में ट्रुथ जो है वो कैसे पाया जा सकता है? रेशनैलिटी से। रेशनैलिटी का मतलब होता है बीइंग लॉजिकल। ट्रुथ कैसे इज इक्वलेंट टू साइंस। इस बात को जरा ध्यान रखना, ये कनेक्शन बहुत इंपॉर्टेंट है। Political Science में आप मॉडर्न टाइम के जितने थिंकर्स को पढ़ोगे, देखोगे हर कोई अपने आप को साइंटिफिक बता रहा है। क्यों बता रहा है? क्योंकि वो चाहता है कि आप लोग उसकी बात को सच मानो।
हॉब्स जब आप पढ़ेंगे पढ़ेंगे तो हॉब्स भी कह रहा है कि मैं साइंटिफिक, मार्क्स भी कह रहा है मैं साइंटिफिक, हर कोई अपने आप को साइंटिफिक बनाना बताना चाह रहा है। जबकि मिडीवल टाइम, एंशिएंट टाइम के जो थिंकर्स हैं उन्होंने उन्होंने उन्हें नहीं पढ़ा कि साइंस साइंटिफिक मानो, इन्हें पढ़ा हुआ है। क्योंकि मॉडर्न टाइम में लोग ही तभी तुम्हें सच मानेंगे जब तुम साइंस के साथ अलाइन होगे, लॉजिक के साथ अलाइन होगे, राइट। तो मॉडर्न टाइम में माना जाने लगा ट्रुथ क्या है, यहां से इमर्ज हो रहा है, और माना जाने लगा क्योंकि साइंस का इस्तेमाल करके, रेशनैलिटी का इस्तेमाल करके, being logical, man has actually, जब मैं मैन यूज कर रहा हूं तो इसका मतलब नहीं, ये नहीं है कि विमेन के खिलाफ, ये केवल मैन वर्ड यूज हो रहा है, रिप्रेजेंट कर रहा है ह्यूमंस, ठीक है, क्योंकि ज़्यादातर जो थिंकर्स थे वो मैन ही थे, पैट्रियार्कल सोसाइटी थी, विमेन को इतना प्रोग्रेस के चांसेस नहीं दिए जाते थे, तो इस वजह से आप अपने वेस्टर्न पॉलिटिकल थॉट वाले चैप्टर में देखेंगे केवल एक विमेन थिंकर आपको मिलेंगी, हना अरेंट, राइट। फिर हम फेमिनिज्म में पढ़ेंगे कि ऐसा क्यों हुआ, ठीक है, इन डेप्थ जानेंगे उसको। नाउ द पॉइंट इज कि प्रूफ हुआ कि मैन इज रेशनल, यानी कि ह्यूमंस आर रेशनल। और अगर वो रेशनल है और साइंस से उसने, जैसे चर्च ने कहा कोई बीमारी फैली हुई है कि वील प्रे, अगर बच गए तो कहा कि देखो गॉड का मैजिक, और अगर मर गए तो कहा कि भाई गॉड चाह ही रहे थे आपको बुलाना, तो गॉड्स विल प्रे तो कर लिया, लेकिन पता लगा मरने वाले थे, लेकिन वहां पर डिस्कवरी हो गई पेनिसिलिन की, एंटीबायोटिक्स की, बच गए, तो पता लगा कि यार साइंस से बचाया जा सकता है, राइट। तो ऐसे में रेशनैलिटी से man can decide what is good, what is bad. तो इससे पहले मैन पर इतना विश्वास नहीं था, लोगों पर इतना विश्वास नहीं था कि वो अच्छा बुरा कुछ अपना देख सकते हैं। They were subjected under the ethics which were pushed by church, which were pushed by king, कि भाई हमने जो कह दिया सच वही मानो, ड्यूटीज को फॉलो करो, यही अच्छी लाइफ का एक जरिया है। और हर कोई आपको यही सिखा रहा है अच्छी लाइफ का जरिया क्या है। यहां पर कहा गया कि यार जब तुम खुद डिसाइड कर सकते हो गुड और बैड, इतनी साइंटिफिक डिस्कवरीज हो रही हैं, कितनी सारी बातें जो मिडीवल टाइम की थी वो उसको तुमने गलत सिद्ध कर दिया एक्सपेरिमेंट से, तो if man can decide what is good what is bad, don't you think man deserve rights? बहुत हुआ ड्यूटीज ड्यूटीज, लेकिन अब राइट्स भी डिजर्व करते हो, यस और नो? क्योंकि राइट्स कौन डिजर्व करता है? Those who can use rights for their good. भाई जिसमें काबिलियत होगी उसी को तो अधिकार दिए जाएंगे। ये माना गया कि भाई जब मैन के अंदर काबिलियत है अच्छा बुरा समझने की, तो भाई उसको राइट्स दिए जाने चाहिए। और यहीं से इंडिविजुअल राइट्स यानी कि व्यक्तिगत अधिकार ये आइडियाज पॉपुलर हो गए। इंडिविजुअल राइट्स का मतलब ये हुआ कि भाई आप अकेले इंसान भी अहमियत रखते हो। Means you also are, since you are part of the state, since you are part of this nation, you as an individual also deserve some rights. Why? Because only these, by using your rights, you can develop your personality. And when you are going to develop your personality and taking into consideration the collective benefit of it, don't you think such states or nation, such nation is going to grow? एक saying है, no nation can ever ever become great by dwarfing its own individuals. यानी कि कोई भी देश तब तक महान नहीं बन सकता, कभी महान नहीं बन सकता अगर वो अपने ही लोगों को बोना कर दे, उनको दबाए। ड्वार्फिंग इट्स ओन इंडिविजुअल का मतलब है उनको दबाए। If you want to grow as a nation, you have to let people grow, because nation किससे बनता है? लोगों से तो बनता है। जब ये लोग अपनी मर्जी से, now connecting back to the idea of liberty, जब ये लोग अपनी मर्जी से चूज करेंगे मुझे क्या पढ़ना है, मुझे क्या बनना है, मुझे कैसे जिंदगी जीनी है, मुझे क्या लिखना है, मुझे क्या एक्सप्रेस करना है, तभी सही मायने में इनोवेशंस होंगे, बेटर वे ऑफ लिविंग आएंगे, राइट। तो एक तरीके से ये जो आइडिया है, ये आइडिया लिबर्टी का बेस बना। यहां पर लिबर्टी रिप्रेजेंट कर रहा है कि मिनिमाइज कर दिया जाए रेस्ट्रिक्शंस को, आप पर रेस्ट्रिक्शंस जो हैं वो हटाए जाएं। अब याद करो कि मिडिवल टाइम में तो रेस्ट्रिक्शंस ही रेस्ट्रिक्शंस लगाए हुए थे चर्च ने, किंग ने। यहां पर मिनिमाइज करने के लिए कह रहा है रेस्ट्रिक्शंस को, मैक्सिमाइज कर दो आपकी चॉइसेस को, चॉइसेस, तभी जाकर आप समझना कि आप एक लिबरल सोसाइटी या लिबरल स्टेट में जी रहे हो। लिबरल, यहां तक बात अगर क्लियर हो गई हो तो मेंशन वाह, क्लियर है? ठीक, अभी तक क्लियर है। नाउ मैंने शब्द लिखा था जहां से पूरी की पूरी जर्नी आपको ओपन करके समझाई, ऑपरेशन कर दिया इस वर्ड का, Liberalism. ध्यान दीजिएगा जहां पर भी वर्ड इज्म आए, इज्म, इज्म का मतलब होता है, ये हिंदी में हम कहते हैं वाद, ठीक है, जैसे कि आप देखेंगे कि उदारवाद एटसेट्रा, आतंकवाद, तो इज्म जहां पर भी आप ये टर्म देखते हैं तो दैट इज हिंदी में ऐसे बोली जाती है। और ये रिप्रेजेंट किसको करती है? ये रिप्रेजेंट करती है ideology को। यानी कि जहां पर भी वाद आ रहा है, इज्म आ रहा है, तो it's like it's an ideology. अब आप कहेंगे ideology है क्या? Ideology है set of ideas, set of ideas, set of ideas जो कोहेरेंटली कनेक्ट करते हैं, इंटरकनेक्टेड हैं। जैसे कि आप कहोगे सर मतलब समझ नहीं आया, अब समझ में आएगा। जैसे कि मिनिमम रेस्ट्रिक्शंस होनी चाहिए, एक आइडिया है, मैक्सिमम चॉइसेस होनी चाहिए, दूसरा आइडिया है। आपको नहीं लगता ये दोनों आइडिया एक दूसरे से कनेक्टेड है? भाई रवि, मिनिमाइज करो रेस्ट्रिक्शंस को, मैक्सिमाइज करो आपकी चॉइसेस को, ये दोनों चीजें एक दूसरे से जुड़ी हुई हैं कि नहीं हुई हैं? आपके घर वाले कुछ रोक टोक करते हैं आपके ऊपर कि भाई किस टाइम जाना किस टाइम आना है, ऐसा कुछ करते हैं? कह रहे हैं करते हैं, क्योंकि घर वालों के साथ ही रहते हैं। तो क्या कहते हैं? तो अगर आपको ये कहा जाए कि भाई आपके रेस्ट्रिक्शंस को कम कराया जा रहा है, इन घर वाले कह रहे हैं कि भाई हम तुम्हें बारह बजे से पहले पूछेंगे नहीं, तो अब आपके पास घूमने फिरने की चॉइसेस खुद ही बढ़ रही हैं कि नहीं बढ़ रही हैं? खुद ही बढ़ रही हैं। तो कहने का मतलब ये है कि दोनों आइडियाज जो हम लिबरल ऑर्डर का बेस बना रहे हैं, तो दोनों आइडियाज कनेक्टेड हैं। हालांकि कई लोग आप में से कहोगे सर दोनों बातें सेम ही तो हैं। सेम नहीं है, सेम होती तो मैं लिखता क्यों, सोच समझ के लिखी है। वो इस वजह से कई बार चॉइसेस जो है बढ़ाने को हम अलग से जानते हैं। फॉर एग्जाम्पल, इनके घर वालों ने कहा कि ठीक है रवि, अब तुम जवान हो और अब तुम जो है चलो सात बजे का रेस्ट्रिक्शन हम हटाते हैं, बारह बजे तक तुम लेकिन घर आ जाना, ठीक है, मिनिमाइज कर दी रेस्ट्रिक्शंस। लेकिन क्या जरूरी है कि रवि जो मिले अब पांच घंटे उनके लिए इसके पास कोई चॉइसेस भी होंगी? कुछ है ही नहीं इनकी जिंदगी में चॉइसेस। मतलब ये यूज कर सकते हैं अब चॉइसेस को, दैट इज फैक्ट, लेकिन चॉइसेस क्रिएट भी तो होनी चाहिए अच्छा समय बिताने की, वो है नहीं। तो यहाँ पर कई बार चॉइसेस क्रिएट भी करनी पड़ती है इंसानों के लिए। I am going to talk about this when I am going to talk about this concept of positive liberalism, negative liberalism in the liberalism part, which is in paper one section A, ideologies unit. Clear है बात? लिबरल तो एक एस्पेक्ट है, समझ रहे हो? Liberalism एक ideology है जिसमें कई सारे आइडियाज आते हैं। एक स्टूडेंट पूछ रहे हैं who is Ravi? So Ravi is our class moderator. तो इनकी जिम्मेदारी है कि आपकी क्लास अच्छे से चलती रहे, voice, streaming, everything should be intact. Now तो ये बात आपको पता लग गई। तो ये इंटरकनेक्टेड होते हैं। Ideology में सेट ऑफ आइडियाज हैं, इंटरकनेक्टेड हैं। इंटरकनेक्टेड का मतलब है कि इनमें कॉमन कंसर्न है, कॉमन कंसर्न, कोई बैकग्राउंड है, कॉमन कंसर्न है, और फिर एक कॉमन ऑब्जेक्टिव है, कुछ अचीव करना चाहते हैं जो चीज कॉमन है। जैसे कि Liberalism में ये जो आइडियाज हैं, रेशनैलिटी को पुश करना, जैसे एक आइडिया हो गया कि भाई पुश करो रेशनैलिटी को, रेशनल अपील को, ठीक है, people should be reasonable, people should not be superstitious, right, liberal idea है, ठीक है। अब ऐसी different different set of ideas का कंसर्न क्या है? They want to liberate people from exploitation, from the suppression, right? और अल्टीमेट ऑब्जेक्टिव क्या है कि कलेक्टिव वे में ओवरऑल सोसाइटी और ओवरऑल स्टेट एक बेटर वर्ल्ड क्रिएट करे, जहां पर ज्यादा प्रॉस्पेरिटी हो, ज्यादा हैप्पीनेस हो, बेहतर हार्मनी हो। ये इनका ऑब्जेक्टिव था। अब होगा क्या, that we are going to see, right? I hope it is clear. Yes, and I would request all of you to just focus on what I'm teaching, right? Don't engage into debate with each other. Nisha, Gaurav, Vicky, please concentrate here. Now, I told you the first word is liberalism. So liberalism means we are talking about set of ideas which are having common concern, like in the modern time, the promise was the exploitation by state is going to be removed. Real power, liberty is going to be given to the people, means it is going to be considered that source of power of the state, state are people, right? Individual rights are going to be protected and state is going to be the guarantor of individual rights, क्योंकि state is created by social contract, तो भाई स्टेट को ये काम तो करने होंगे। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। Political science में कोई भी चीज, कोई भी आइडिया अगर आया है तो कहीं ना कहीं उसका बैकग्राउंड है। फॉर एग्जाम्पल यहाँ इसका बैकग्राउंड क्या था मिडीवल टाइम में, divine rights theory, exploitation etcetera. Now अब Liberalism का इंपैक्ट जो है सोसाइटी पर भी हुआ, पॉलिटिक्स पर भी हुआ, इकोनॉमी पर भी हुआ। आप कहेंगे कैसे, how is it? Society पर हुआ। For example, take example of your two generations, you know, uh, before, means your grandfathers, grandfather, grandmother. Earlier there was concept of this joint family, right? So there were economic reasons as well, because liberalism brought new opportunities. Liberal, liberalism is saying minimization of restrictions. It means state has to come on back foot. Means state intervention in economy, state intervention in your personal life needs to be reduced.
Some minimum guarantees, for example, your speech and expression, these kind of rights need to be protected. From joint family, we move to nuclear family. So economy and society and politics were interconnected. Why? भाई शुरुआत में आपके पास एग्रीकल्चर बेस्ड इकोनॉमी थी, तो एक बड़े-बड़े खेत हैं और उस पर ही सभी आ, की अर्निंग उसी से निकलनी है। So head of the family is going to have the economic power and then it is going to be spent uh, for all the members of joint family. But now industry started coming in. Why? Because privatization, liberal idea that state is going to give choices to engage in your own business in easier manner. Economy पर impact हुआ. Now one son from that village goes into uh, the urban area with her wife or children, and they settled there. Why? Economic need was there, right? Because now better opportunity was coming in. The income of the whole family, which was coming from this land, now this sole person, this boy of the family who went out of the village, is earning that. So society पर भी क्या impact हुआ? Now gradually we see joint family turning into nuclear family. Now, now women empowerment was also an issue, right? Women getting empowered. Then earlier women were getting subjugated to so kind, so, you know, so much violence. कितनी सारी violence झेल रही हैं. But लेकिन अब अगर खुद empowered हैं, तो अगर पति लगा कि यार इसके साथ पूरी जिंदगी नहीं बिताई जा सकती, ठीक है, there are so many demerits जो रिकंसाइल हो ही नहीं सकते, मतलब समझौता हो नहीं सकता, तो फिर सेपरेशन होने लगा, divorce, single mother single father. तो अब इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटीज भी इसका एक बड़ा कारण है कि नहीं है, बताइए आप। पहले महिला, women is getting abused all these years, disrespected, but still she was there, क्योंकि एकोमोडेट करना है, कोई और रास्ता नहीं है, बच्चों की खातिर, उसके खातिर, इसके खातिर। लेकिन अब अब जरिए है तो सोसाइटी पे भी इंपैक्ट है, पॉलिटिक्स पर भी इंपैक्ट है। Why? Because now these kind of rights are there, right? तो तो कहने का मतलब तीनों पर इंपैक्ट हो रहा है। नाउ फिर लिव इन सिस्टम, शादी करनी क्यों है, है कि नहीं? कह रहे हैं हाँ sir. Single mother single father और अलग अलग चीजें आ गई। सो पॉइंट इज कि Liberalism कह ही रहा है मिनिमाइजेशन ऑफ रेस्ट्रिक्शन। तो एक तरीके से भाई ये जैसे जैसे joint nuclear family then single mother single father, जैसे जैसे आजाद होते जा रहे हो, फिर लिव इन में जा रहे हो, तो रेस्ट्रिक्शन मिनिमाइज हो रही है कि नहीं हो रही है? यहाँ पर चॉइसेस बढ़ रही है कि नहीं बढ़ रही हैं? भाई चॉइसेस ही चॉइसेस बढ़ रही हैं। तो कहने का मतलब ये हुआ You see liberalism as a political idea, but as I say, as Aristotle also said, political science is the master science. It is, it is shaping our life. कोई ऐसा हो ही नहीं सकता दुनिया में जो कह दे कि political science का मेरी लाइफ पर कोई इम्पैक्ट नहीं है, right? It is impacting everywhere. Now let's talk about economy part now. Example, क्योंकि यहीं से इवॉल्व होगा दूसरा नेक्स्ट कॉन्सेप्ट हमारा। When, when liberalism is saying कि state should be minimum, means state का इंटरवेंशन मिनिमम होना चाहिए, and liberalism is saying state need to protect rights like right to property, right to life, right to liberty. ठीक है, ये तीन वर्ड मैं यूज कर रहा हूं, प्रॉपर्टी, लाइफ, लिबर्टी। यहाँ पर आइडिया है कि state is like a service state, सेवा देना काम है स्टेट का। We are paying taxes and we want our services. Services like protection of our property, protection of our life means security measures should be there. Internal security, external security. If state is not doing that, then we need to, we need to change the government. Simple as that, because state is there for our service. We are paying taxes. Our liberty, if we want to move somewhere, we want, we want to speak and express, then our rights, these necessary rights need not to be abridged. So state का concept service state हुआ, minimum state हुआ। अब minimum state से फिर हमने एक चीज देखी कि certain people got advantage. For example, minimum state का impact हुआ, state not making any wage law, making any law for minimum wages, minimum wages law. State not talking about work environment, working workers environment in factories. So what is happening that certain people, जिनको हम कह रहे हैं capitalist, capitalist. What is the meaning of capitalist? A person who is having certain capital, paisa, and that person has invested that money in something. और क्योंकि स्टेट लिबरल ऑर्डर में क्या कह रहा है कि स्टेट तुम तो बैकफुट पर हो, तुम्हारा दखल नहीं होना चाहिए। So now capitalist were the one who got major leverage, major benefit of this ideology liberalism. आप कहेंगे कैसे? एग्जाम्पल देता हूं। For example, rupees 50 capital was invested by a capitalist. Okay, consider you are the capitalist, Ravi. You want to be the capitalist? Capitalist बनना है कि नहीं बनना है? कह रहे हैं बनना है। तो आपने 10 रुपीज का रॉ मटेरियल और आपने थर्टी रुपीज की लेबर और टेन रुपीज मिसलेनियस आपका खर्चा आया, ठीक है। और आपने एक फैक्ट्री ओपन करी किस चीज की? लिपस्टिक, ठीक है, चलो भाई, भाई आपकी जैसी रजा भाई। और आपने कहा कि सर क्या ब्रांड है, लैक्मे, नाइका वगैरह सबको फेल कर देगा, ठीक है भाई, रवि का काम। Now Ravi is selling that for a price of 200. Now the now the margin is around say 150. I'm just giving an example, 150 rupees in this transaction. So here, when Ravi is paying just rupees 30 to the labor and Ravi is earning 150 as a profit margin on this particular transaction, don't you think Ravi can actually engage rupees 50, rupees 50 again, और एक सेपरेट प्रॉफिट की असेंबली लाइन ऐसी बन जाएगी, यहां से भी 150 प्रॉफिट, यहां से भी 150 profit. I am just giving a random idea how actually property और wealth is accumulated in this world. ये सिस्टम को समझना बहुत जरूरी है। पैसा इस तरीके से ही एक्यूमुलेट होता है, इस तरीके से ही कमाया जाता है, ठीक है, एक्यूमुलेशन से। Your investment is quite low in comparison to the margin which you are having, the margin which you are further investing in your business, and that's how you are accumulating wealth, right? अब इस तरीके से हो क्या रहा है कि जो कैपिटलिस्ट है उसके पास तो पैसा एक्यूमुलेट होता जा रहा है और सरकार मिनिमम वेजेस का कोई लॉ नहीं बना रही। In the European countries where this industrialization was actually, uh, you can say, European countries were riding the wave of industrialization. And this is one reason that European countries became the developed nations, developed countries. तो जहां पर आज जर्मनी है, वहां पर एक थिंकर हुए कार्ल मार्क्स। उस टाइम पर वहां प्रशिया था। So Karl Marx observed that government is not intervening and these capitalists are making this labor work for 17 hours, 16 hours, and they're paying them meager wages. केवल इतनी वेज दे रहे हैं, मजदूरी दे रहे हैं कि इनका आज का काम चल जाए, कल का ना चल पाए। कल का काम चल गया तो आएगा नहीं फिर कल काम पर, फिर प्रोडक्शन कैसे और बढ़ाएंगे। And they're minting huge profits, huge margins, लेकिन लेबर को इतना कम, working environment very poor, health conditions and etcetera. और ये हो क्यों रहा है? Liberalism की वजह से हो पा रहा है, क्योंकि Liberalism ने मिनिमाइजेशन ऑफ रेस्ट्रिक्शंस कर दिया। अब कैपिटलिस्ट ने कहा कि मेरे पास तो देखो फैक्ट्री के सामने इतने लोगों की भीड़ है, नौकरी लेना चाहते हैं, मजदूर बनना चाहते हैं, सो मैं तो मिनिमम रेट लगाऊंगा जिसमें लोग काम करने को तैयार हो जाएं। तो पहले आपको 100 मिल रहे होंगे, लेकिन if I am saying 60 and we are, I need 20 people and 20 people are ready to work for me in rupees 60, then I am going to hire them and fire you. तो इससे एक्सप्लॉयटेशन किसका हो रहा है? वर्कर्स का हो रहा है।
कि यहाँ पर उनके एक्सप्लोइटेशन से निजात दिलाने के लिए कोई है? No one is there. Karl Marx ने प्रोजेक्ट किया कि this accumulation of wealth by the capitalist is actually creating so much inequality in society, one day it is going to burst. जैसे कैपिटलिस्ट, तुम्हारे पास तो पैसा इकट्ठा होता जा रहा है, एंड ये वर्कर, पहले इतना गैप था, कैपिटलिस्ट के पास और पैसा, वर्कर के पास नहीं है। वो कह रहे हैं एक टाइम पर ऐसा होगा कि वर्कर्स और कैपिटलिस्ट में इतना गैप आ जाएगा, वर्कर बेसिक सर्वाइवल के लिए ही दिन रात फाइट कर रहा है, उसकी पूरी जिंदगी इसमें निकल जाती है कि कमाऊं और बस खर्च कर दूं, कमाऊं और बस खर्च कर दूं बेसिक नेसेसिटीज पे। एंड कैपिटलिस्ट के पास इतना पैसा है that capitalist is able to influence the state, politics, elections, everything is going to be managed by money. And who has the most money? Capitalist. And that is why Marx said the most powerful force in this world as of now, in the modern age, is capitalist force. ये लोग सरकार, ये लोग हर चीज इन्फ्लुएंस करते हैं, media, education, politics, everything for their own favour. But एक समय ऐसा आएगा, इस एक्सप्लोइटेशन को लेकर वर्कर्स जाग जाएंगे, and that day workers of the world will unite together as they have nothing to lose but their chains, and they are going to engage into a violent revolution. एक violent revolution होगा। तभी आपने सुना होगा लाल सलाम, red word represent violent bloody revolution. Marx says violence is midwife of change. You need not to be fearful of violation, uh, violence. You need not to avoid violence, because violence is happening against you all this time. This is violence. You are not given fair share for the labor which you are doing, because the rule of fairness is tweaked in favor of capitalist class. क्योंकि ये fairness का आइडिया ही कैपिटलिस्ट क्लास के फेवर में चल रहा है। सही और गलत क्या है? What is सही और गलत? ट्रुथ और false? Majority of public, if they believe that this kind of policy of capitalist class is correct, then that is going to be considered as truth. Argument of powerful is given more weightage than power of argument. So ultimately, powerful के पास ही power है, उसी के आर्गुमेंट को ज्यादा तरजीह मिलेगी, उन्हीं का तरीका सही माना जाएगा। तो ये रिवोल्यूशन होगा तभी actually these workers are going to be emancipated. Marx कह रहे हैं कि Liberalism से एडवांस स्टेज आएगी एक कैपिटलिज्म की, जब कैपिटलिज्म के पास इतना पैसा और फिर ये रिवोल्यूशन होगा। मार्क्स कह रहे हैं जो नेक्स्ट स्टेज आएगी वो आएगी Socialism, यानी कि Liberalism हुआ। Liberalism कहाँ कहाँ से आया? मिडीवल टाइम के डीमेरिट्स ऑफ एक्सप्लॉयटेशन उससे आया, जिसका पॉलिटिकल, सोशल, इकोनॉमिक तीनों एस्पेक्ट पर इंपैक्ट पड़ा। यहां पर एक्सप्लॉयटेशन ऑफ वर्कर्स हुआ और उसके बाद वो कह रहे हैं नेक्स्ट स्टेज आएगी Socialism. ध्यान रखिएगा यहां पर वर्ड जो Socialism है that is not the same as the word Socialism which is mentioned in our preamble. In our preamble, the word Socialism was actually added later. The spirit of word Socialism is there, but Socialism word preamble में added नहीं था, वो इंदिरा गांधी जी के टाइम पर ऐड हुआ 42nd कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट से। एक ही बार हमारे देश का प्रियम्बल अमेंड हुआ है, एक ही बार अभी तक के इतिहास में, और उसमें तीन वर्ड ऐड किए गए थे, Socialism, सेक्युलरिज्म और नीचे इंटीग्रिटी। सो, हमारा जो Socialism है दैट इज डिफरेंट. हमें अभी मैं मार्क्स के Socialism की बात कर रहा हूं क्योंकि Socialism वर्ड के ही कई सारे मायने हैं। आपके चैप्टर, आपका अलग से टॉपिक आएगा Socialism ideology वाले पार्ट में, लेकिन बेस जो है वो ये है कि इनइक्वालिटी रिड्यूस होनी चाहिए। ये कॉमन पॉइंट है हर एक Socialism का। लेकिन कैसे और क्या अचीव करना चाहते हो वो अलग है। जैसे कि यहां पर ये वायलेंट रिवोल्यूशन से Socialism लाना चाह रहे हैं। क्या हम, हमारा कॉन्स्टिट्यूशन वायलेंट रिवोल्यूशन से Socialism की बात करता है? यस और नो? नहीं करता, राइट? हम नहीं करते वो बात तो। लेकिन इनइक्वालिटी को रिड्यूस करना चाहते हैं। इनका कहना है कि वर्कर जब ये रिवोल्यूशन करेंगे तो एक समय आएगी जब जो स्टेट होगी जिस पर कैपिटलिस्ट का कंट्रोल होता था, अब वर्कर्स का कंट्रोल होगा, और वर्कर्स जो अब अच्छी पॉलिसीज बनवाएंगे जिससे कि इनइक्वालिटी रिड्यूस होगी। प्राइवेट प्रॉपर्टी का कॉन्सेप्ट अब धीरे धीरे खत्म किया जाएगा। जैसे ही रिवोल्यूशन आएगा तो कैपिटलिस्ट खत्म होंगे, ये सिस्टम खत्म होगा, इंस्टीट्यूशंस को चेंज करना पड़ेगा, कानून बदलेंगे। तो ये मेजर रिफॉर्म का टाइम होगा, काफी सारी चीजें बदल रही होंगी, इनइक्वालिटी अब एबोलिश करने की कोशिश की जा रही होगी, राइट? इनइक्वालिटी को खत्म कर रहे हैं। वो कहते हैं कि लेकिन यहां पर गाड़ी रुकेगी नहीं। एक्चुअली गाड़ी रुक यहीं पर गई कितने सारे कम्युनिस्ट रिवोल्यूशंस की, जैसे कि यूएसएसआर, रशिया में रिवोल्यूशन हुआ 1917 अक्टूबर रिवोल्यूशन, फिर आप पढ़ते हैं ये वर्ल्ड हिस्ट्री में, वहां पर लेनिन लीड कर रहे थे with other actually communist people. Marx कभी नहीं चाहते थे कि कोई कम्युनिस्ट पार्टी बने और वो रिवोल्यूशन लाए। मार्क्स को डर था कि अगर कभी भी रिवोल्यूशन को कोई एक पार्टी लीड करेगी तो जो लोग लीड कर रहे हैं वो इस अपॉर्चुनिटी का फायदा उठाएंगे और फिर वो पावरफुल बन जाएंगे, फिर वो स्टेट में काबिज हो जाएंगे और आम जनता पर वो पावर को इन्फ्लुएंस करेंगे, चाहे इनइक्वालिटी को कम करने के लिए करें, लेकिन वो करेंगे और उसके साथ साथ एक्सप्लोइटेशन फिर वो भी करने लग जाएंगे। That was Marx prediction. Marx was in favour of spontaneous revolution, कि वर्कर्स खुद जागें, लीडरलेस रिवोल्यूशन हो, कोई अनड्यू बेनिफिट ना ले सके। मार्क्स का कहना था, और ये अपने आप में एक बहुत ही यूटोपियन आइडिया है। यूटोपियन का मतलब होता है something which is very very idealistic, इतनी आइडियलिस्टिक की हकीकत से परे की बात है, राइट? तो मार्क्स का मानना था कि जो स्टेट है वो होनी नहीं चाहिए, means few people running the government. This word few people running the government, it means concentration of power in few. Marx was against it. Marx was saying कि this need to go. Marx was saying कि gradually socialism will be converted into communism, and this is going to be the ultimate stage, communism. Word ism is there, it means it's an ideology. Here the word communism represents, this is coming from the word common, common ownership, common ownership. Common ownership of what? Common ownership of wealth, property, etc. Marx का कहना था कि state will be abolished there, abolished. There will be no state here, no state. कई लोगों ने कहा क्या बकवास है, कोई ऐसा समय हो सकता है जब स्टेट ही ना हो और हम स्टेबिलिटी से रह लें? मार्क्स कह रहे हैं हो सकता है, because you people are, you people are living in this age of humanity कि आपने political system national level, international level ऐसी ऑब्जर्व करें जहां पर सरकार तो होती है जी, सरकार में कुछ लोग तो होते हैं जी, चाहे वो प्रेसिडेंट हो, प्राइम मिनिस्टर हो, राजा हो, कोई भी हो। And that's how your notions are built. You are not able to see beyond this box. You have to think out of the box. And he's saying out of the box thinking is there will be a stage where people are going to be going to have true freedom. Marx deliberately used the word freedom, not liberty. Although both words represent freedom. Why? Because liberty word is used by liberalism, and it is liberalism which has created this mess. And that is why Marx chose the word freedom. Marx said ultimate freedom will only be achieved in communism. And you are going to say, कैसा होगा भाई, कैसी freedom? Marx is saying in this particular stage, when world is going to see communism there, Your all necessities are going to be fulfilled. Marx says, do you think you are free? You will say, yes, yes, I am free. Marx will say, Marx will ask you, ये बताओ जो तुम कर रहे हो मजा आ रहा है इसमें? कहोगे मजे से क्या मतलब है, जो करना है करना है। Marx says that two attributes of humans, हमारी पर्सनालिटी के दो एट्रीब्यूट्स होते हैं। We are creative by nature, creative. You should do a work, and creativity is possible in every work. You should do a work where you find yourself creative. It's not that कि अच्छा अच्छी अच्छी feeling आई तभी creative. It means you are so engaged in that work that you are creating something new to the world, for the world. He says second attribute is being social. This society, when we use the word society, it means these people are interconnected. And these people are interconnected to fulfill their aspirations, fulfill their need. क्या आप में से कोई ऐसा है जो कहे कि जो भी आप हैं वो केवल खुद की वजह से हैं, किसी और का कोई कंट्रीब्यूशन नहीं है उसमें? कोई ऐसा है हमारी क्लास में? ओपनली बताइए, Political Science है। No ideas are imposed here, only experience is created. ठीक है, नो, आप सब ये बात कह रहे हैं ना, तो इसका मतलब ये हुआ कि हम सब मानते हैं कि अगर ये बोर्ड भी है जिसकी वजह से मैं आपको पढ़ा पा रहा हूं, this is creation of someone. Someone has given his life, her life, her time, तभी ये आ पाया। किसी ने रिसर्च की, किसी ने इसको बनाया, right? And we should actually respect that, because no money can compensate for the time which we give to others. Such intense thoughts were there. क्या किसी भी पैसे से वो समय आया जा सकता? नहीं। टाइम की वैल्यू ये तो कैपिटलिस्टिक सोसाइटी में इस बात से डिसाइड होती है कि उस काम को करने के लिए कितने लोग मौजूद हैं, अवेलेबल हैं। एक तरह से बिडिंग है, कम से कम में कौन करने के लिए तैयार है, उस हिसाब से डिसाइड होता है। But if we think that actually society का contribution we can not neglect, and we feel happy only when we are social. जैसे कि आपने एक जगह का नाम सुना होगा, सेंटोरिनी, ग्रीस आइलैंड। तो according to one research, people there tends to be more happy, and they, and this is one reason that they live a longer life.
जो लाइफस्टाइल डिजीज होती हैं वो आसानी से उनको होती नहीं, जबकि उनके कंजप्शन में फैट बहुत ज़्यादा है। वाई? तो पता लगा कि they have certain cultural aspect that they have to, they, they have this, uh, neighborhood gatherings, family gatherings, family together, मतलब वो, uh, मतलब कितने सारे रीजंस हैं साथ मिलकर खुश होने के, एंगेज करने के। तो कहने का मतलब है कि सोशल होना ये हेल्दी लाइफ से भी कनेक्टेड है, हेल्दी सोसाइटी से भी कनेक्टेड है। Because being, being social brings empathy in our work. And do you think any good work will be possible for public without empathy? Empathy का मतलब होता है कि you should have a sense of concern behind your action. For example, you're a district magistrate and you don't have, you are not empathetical. Then if there's a crisis going on in your district, you won't feel the pain of others. And if you don't feel, then you may not be able to act. When I'm saying pain, it's not like powerlessness. You will feel strength. You will project strength because you are empathetic. So strength is also connected to empathy. Now the point is, in capitalist society, Marx is saying the most important aspect of people's life is economic sphere. लोग जज इस बात से किया जाता है उनका सक्सेस फेलियर कि वो पैसा कितना कमा रहे हैं, उनके पास मटेरियल गुड्स कौन से हैं, और इस वजह से they are missing on being social. So it is very much important that you contribute best for your society, and it is also important that you actually have the social aspect. But capitalist society में बस, uh, EMI, loan, credit card और फिर उनके भरने के लिए दिन और रात लगे रहना, और क्योंकि आप मेहनत कर रहे हो पैसा कमाने के लिए और क्योंकि आप पैसा कमा रहे हो, इस वजह से आप जस्टिफाई करते हो कई बार अपने wrong actions towards your family, towards your society, कि भाई मैं समय नहीं दे रहा तो क्या हुआ, पैसा तो कमा रहा हूं, right? And that is having negative impact on society, right? तो पॉइंट इज कि वो कह रहे हैं कि अल्टीमेट यहां पर होगा। अब आप कहेंगे कि विदाउट स्टेट कैसे गवर्न होगा, तो मार्क्स कहते हैं there will be voluntary organizations and everyone is going to do their work in the field they are, they want to work, work in. मतलब जिसमें आप अच्छा काम करना चाहते हो, you can work in that field, you will be trained in that field and there will be voluntary groups जिसमें कि responsibilities divided होंगी और आप वो काम करने लग जाओगे।
और आपकी जितनी भी ज़रूरतें हैं वो दूसरी वॉलंटियर ग्रुप्स का जो क्रिएशन होगा उससे पूरी होंगी। जैसे घर दूसरे हैं जो वॉलंटियर ग्रुप्स हैं जो घर बना रहे हैं, कुछ हैं एजुकेशन में हैं, कुछ हैं डॉक्टर्स हैं। तो इस तरीके से सब एक दूसरे की ज़रूरतों को पूरा कर रहे होंगे और ऐसे में यहाँ पर वो दौड़ नहीं होगी जो कैपिटलिज्म की दौड़ है। Marx is not against industries. Marx is in favor of industries, innovations, prosperity. Marx is saying कि industries will be there, but benefits are going to be shared among people. Profits are going to be spent on building new jobs. So this is another kind of world Marx is talking about, which we have not seen till now, although many people experimented these ideas in small group, in small places. So if it is clear until now, just mention Wah. Namrata, Divyangi, Priyank, Tanushri, Anuj, Ananjay, Anisha, Aryan, Tanmay, all clear? ठीक है, कुछ लोग कर रहे हैं वाह वाह, क्या लग रहा है कि मुशायरा हो रहा है यहाँ पर, शायरी चल रही है? Yes. So these are the words which we were talking about, है ना? Liberalism you got, Marxism आपको क्लियर हुआ, और Marxism के अंडर ही मार्क्स के अनुसार Socialism क्या है वो आपको क्लियर हुआ, राइट? इंडियन Socialism में हमारी प्रायोरिटी होती है कि इनइक्वालिटी को कम करने वाली पॉलिसी सरकार बनाए, जैसे कि सरकार लैंड रिफॉर्म्स लाए, कंसंट्रेशन ऑफ वेल्थ अगर जमींदारों के पास था एंड जमींदार got benefited due to British policies, then redistribution of wealth happened in certain areas, कि बड़ी-बड़ी जमीनें उनसे ली गई और लैंडलेस लेबर में दी गई। तो हमारे यहाँ ऐसा नहीं सब में सब कुछ बराबर बांट देना है, हमारे यहाँ इट इज अबाउट कि इनइक्वालिटी को कम करने के लिए सरकार कुछ एफर्ट्स करेगी, right? One student is asking sir communism और Socialism में, कम्युनिज्म और Socialism में डिफरेंस क्या है? यशविन इज आस्किंग। देखिए मैंने बताया ना कि Socialism, अभी तो मैंने मार्क्स वाला Socialism बताया, मार्क्स वाले Socialism में state was there, workers were leading the state, right, and capitalism was abolished. But in communism, even state is not there. Society is actually running through voluntary organizations. और हर कोई वो काम कर रहा है जो वो काम करना चाहता है अपनी एबिलिटी के हिसाब से, और उसकी जो जरूरतें हैं, जो उसकी नीड्स हैं, वो फुलफिल की जा रही हैं इन वॉलंटरी ऑर्गेनाइजेशंस द्वारा। Got it Yashwant?
और जो Socialism एक ऐसी हैट बन गया है जिसको इतने लोगों ने पहना है कि इसकी शेप ही बिगड़ गई है, ये समझ लीजिए, राइट? क्लियर है बात? दीपाली पूछने सर ideology और थॉट में डिफरेंस है क्या? जी हाँ है। फॉर एग्जाम्पल मार्क्सिस्ट थॉट में मैं केवल मार्क्स के थॉट की बात करूंगा। अगर मैं लिखता मार्क्सिस्ट थॉट, केवल मार्क्स के आइडियाज, ठीक है। बट क्योंकि मैंने यहाँ वर्ड लिखा है इज्म, इज्म का मतलब क्या हुआ? ideology, है ना। और ideology का मतलब ये होता है सेट ऑफ आइडियाज में ना ऐसे भी हो सकता है कि ये कुछ आइडियाज ऐसे हैं जो मार्क्स ने दिए, है ना, ये कुछ ऐसे आइडियाज हैं जो ग्राम्शी ने दिए, ठीक है। सो ये डिफर कर सकता है। क्लियर है बात? अभी मुझे आपको एक और चीज पढ़ानी है इसमें, मैं कल वो चीज बताऊंगा, वो है स्ट्रक्चरलिज्म, स्ट्रक्चरल एस्पेक्ट। बहुत ही आसान सी बात है, नाम से लग रहा है क्या स्ट्रक्चर, मतलब आप इंडिया के एग्जाम्पल से बिल्कुल रिलेट करके आप समझ जाएंगे, ठीक है। मतलब वो स्ट्रक्चरल मार्क्सिस्ट बोलते हैं उनको, मैं इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि ये इवन आईआर में भी कहीं जगह हम यूज कर सकते हैं स्ट्रक्चरल मार्क्सिस्ट। ये बात मैं आपको कल समझाऊंगा, ठीक है, और उसके बाद मैं आपको यूटिलिटेरियन फंक्शनलिज्म ये समझाऊंगा, ठीक है। चलिए तो फिर मिलते हैं, आगे बढ़ते हैं, ठीक है।
StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।